बहुत समय पहले की बात है एक बार एक न्याजीस मतलब जज एक सरकारी काम से पैदल ही किसे जीले का दोरा कर रहे थे उनकी पत्नी उनसे पीछे थी इसलिए उन्होंने अपने पत्नी से कहा था कि पीछे आ रहे घुड़ा गाड़ी से बैठ कर आ जाना मार्ग में आते आते उन्हें एक आम का बाग दिखाई दिया जिससे वे अपने आपको रोग नहीं सकी और गाड़ी वाले से कहीं कि कुछ आम पेट से तोड़ो सन्योग वस एक बड़ा आम उनके हाथ पर आगिरा और नैधिस की पत्नी का सोने का कंगन तूट गया तूटे हुए कंगन का बहुत ढूड़ने के बाद भी एक भी टुकुड़ा नहीं मिल पाया जिससे उनको बहुत दुख और पस्तावा हो रहा था अन्त में आकर नैधिस की पत्नी ने सारे कहानी नैधिस की सुनाई जिससे नैधिस कहने लगे ठीक ही हुआ बिना अधिकार के किसी का भी धन नहीं छुना चाहिए इसलिए भगवान ने मेरा चाकू भी खुआ दिया जो हम लोग करते हैं उसका सजा सभी को मिलते है इसलिए हमें किसी का भी वस्तू बिना उससे पूछे नहीं छुना चाहिए अगर आपको यह वीडियो पसंद आया हूँ तो चैनल को सब्सक्राइब वीडियो को लाइक और वीडियो को जादा जादा लोगों में सेयर करें धन्यवाद बहुत समय पूछे